Good morning everyone. आज हम बात करेंगे इनहेरिटेंस से रिलेटेड टॉपिक के बारे में। जैसा हम समझते हैं कि न्यूक्लियर वर्ड से क्लियर है कि न्यूक्लियस के अंदर, जैसे अगर हम बात करें न्यूक्लियस जो केंद्र है, ठीक है, और उस न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोजोम है, हमने पहले भी पहले पिछले लेक्चर में बताए हैं, जो क्रोमोजोम है वो लीनियर फॉर्म में होते हैं और उसी क्रोमोजोम के अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है और इसी डीएनए के जो फ्रैगमेंट होते हैं उसी फ्रैगमेंट को आप क्या बोलते हैं, जीन बोलते हैं। ठीक है, तो हमने कहा inheritance nuclear that is chromosomal, और न्यूक्लियस के बाहर किसी सेल के अंदर न्यूक्लियस है उसके बाहर है तो न्यूक्लियर के न्यूक्लियस के बाहर हमने कहा ये पूरा का पूरा अगर सेल है और इस न्यूक्लियस इसके अंदर न्यूक्लियस और उस न्यूक्लियस के बाहर एक क्रोमोजोम प्रेजेंट है, तो न्यूक्लियस के बाहर है इसलिए उसका नाम पड़ गया एक्स्ट्रा क्रोमोजोमल। दूसरे पॉइंट कहेंगे हम इसको साइटोप्लाज्मिक भी, ऐसा इसीलिए कहेंगे कि साइटोप्लाज्म का कारण कहने का कारण है कि कोई भी सेल जो होता है, अगर प्लांट सेल या एनिमल सेल के बारे में बात करें तो उस सेल के अंदर जो स्पेस होता है, तो सबसे पहले बात उसके अंदर सेल के अंदर जो फ्लूइड फील्ड स्पेस है जिसमें बहुत सारे ऑर्गेनेल प्रेजेंट होते हैं और साथ साथ उसके अंदर न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है। तो न्यूक्लियस के जो बाहर है स्पेस, ये सारे के सारे स्पेस अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच, अगर हमने कहा ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन अगर एनिमल सेल के बारे में बात करें तो आउटर मोस्ट कवरिंग जो होगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन का होगा, और ये न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस के बाहर का जो लेयर होगा वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहलाएगा। तो space between plasma membrane and nuclear membrane, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच जो जगह है तो वही जगह सारे के सारे जगह ये क्या कहलाएंगे, तो हम उसको बोलेंगे साइटोप्लाज्म। अब इस न्यूक्लियस के बाहर अगर क्रोमोजोम प्रेजेंट है तो कहाँ प्रेजेंट होगा, साइटोप्लाज्म के अंदर प्रेजेंट होगा, तो इसीलिए उसको बोलते हैं साइटोप्लाज्मिक। ठीक है, अब हम यहाँ पर समझेंगे कि जो न्यूक्लियर यानी क्रोमोजोमल इनहेरिटेंस है उसमें एलोजोमल और ऑटोजोमल, एलोजोमल को सेक्स क्रोमोजोम भी बोलते हैं, ऐसा इसलिए कि उसमें अगर मेल के बारे में बात किया जाए तो मेल के केस में एक्स और वाई और फीमेल के केस में एक्स और एक्स क्रोमोजोम प्रेजेंट होते हैं।
हमने कहा मेल में एक्स वाई, फीमेल में एक्स एक्स क्रोमोजोम, इसलिए वो जो सेक्स को डिटरमाइन करता है कि किसी भी इंडिविजुअल या जो ऑफस्प्रिंग होंगे वो मेल होगा या फीमेल होगा, उसका जो डिटर्मिनेशन होता है फादर की तरफ से होता है, ये हम भी जानते हैं। तो इस केस में हमने कहा वो जो सेक्स को डिटरमाइन करता है इसीलिए उसका नाम बोलता है Sex Chromosomal Inheritance. अब देखिए 46 क्रोमोजोम हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट है, जिसमें 44 जो है ऑटोजोमल है और इसमें मेल है अगर तो मेल में एक्स वाई एलोजोमल है और फीमेल है तो एक्स एक्स एलोजोमल है, जिसे आप सेक्स क्रोमोजोम बोलते हैं। तो यहाँ से एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आता है कि हालांकि हम इसको और अच्छे से पढ़ेंगे जब ह्यूमन क्रोमोजोम के बारे में टॉपिक पढ़ेंगे तब। तो मेल के केस में जो क्रोमोजोम होगा क्या होगा, तो 44 प्लस एक्स वाई। फीमेल के केस में जो क्रोमोजोम होगा 44 प्लस एक्स एक्स। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि इस तरीके से ऑप्शन दे देते हैं कि मेल में क्रोमोजोम की संख्या क्या है, तो ऑप्शन में होता है 46 plus X X, 46 plus X Y, 44 plus X Y और 44 प्लस एक्स एक्स। आप जरा बताइए तो इस केस में उसके पास कौन सा क्रोमोजोम प्रेजेंट होगा, तो हम क्या कहेंगे, मेल के केस में 44 और प्लस एक्स वाई, तो 44 और 2 कितना हो गया, 46 क्रोमोजोम प्रेजेंट है। फीमेल में होगा तो 44 प्लस एक्स एक्स, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं एलोजोमल जो सेक्स क्रोमोजोम होते हैं एक्स वाई, और इसमें ऑटोजोमल जो ऑटोजोमल डोमिनेंट ऑटोजोमल रिसेसिव होते हैं। अब देखिए एलोजोमल जो सेक्स क्रोमोजोम है जिसके तीन टाइप्स होते हैं, एक एक्स लिंक जिसको हम हॉलेंड्रिक जीन के नाम से जानेंगे, सॉरी वाई लिंक जिसे हम हॉलेंड्रिक जीन के नाम से जानेंगे। तो वाई लिंक यानी वाई क्रोमोजोम को हम हॉलेंड्रिक जीन भी बोलते हैं। एक एक्स लिंक और एक एक्स वाई लिंक, ठीक है। जैसे फादर टू सन अगर कोई कैरेक्टर पास आउट होता है, जैसे किसी कान के ऊपर बाल होना, excess hairs on the pinna, तो एक्सेस हेयर ऑन पिन्ना ये क्या है, तो हम क्या कहेंगे, वाई क्रोमोजोम के कारण जो वाई लिंक से रिलेटेड रिलेटेड है, जो डिसऑर्डर है वो जो वाई लिंक से रिलेटेड है।
कुछ डिसऑर्डर ऐसे होते हैं जो एक्स लिंक से रिलेटेड होते हैं, और एक्स लिंक्स में भी कुछ एक्स लिंक डोमिनेंट होते हैं और कुछ एक्स लिंक रिसेसिव होते हैं। तो एक्स लिंक डोमिनेंट कौन सा है, एक्स लिंक रिसेसिव कौन सा है, हम उसको भी समझेंगे। और उसका बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल भी है, बहुत सारे बीमारी का जो डिसऑर्डर है उसका एग्जाम्पल जो एक्स लिंक डोमिनेंट है, एक्स लिंक रिसेसिव, उसको भी हम समझेंगे। तो अभी हमको ये याद रखना होगा कि जो इनहेरिटेंस है, जो न्यूक्लियर यानी क्रोमोजोमल है, ऐसा इसलिए न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोजोम प्रेजेंट है इसलिए क्रोमोजोमल जो न्यूक्लियस के अंदर है, और न्यूक्लियस के बाहर यानी साइटोप्लाज्म होगा, जिसके बारे में हमने अभी बताया था, ये सेल है और इस सेल के अंदर ये न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के बाहर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, और सेल का आउटर मोस्ट कवरिंग अगर प्लांट से, सॉरी एनिमल से रहे तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के जो बीच का जो स्पेस है, ये पूरे के पूरे स्पेस जो जगह है उस स्पेस को हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं, इसलिए इसको साइटोप्लाज्मिक, ऐसा इसलिए कि न्यूक्लियस के बाहर क्रोमोजोम प्रेजेंट है। न्यूक्लियर यानी क्रोमोजोमल, जिसमें एलोजोमल भी है जिसको सेक्स क्रोमोजोम बोलते हैं, और ऑटोजोमल है। एलोजोमल इसलिए कि जो सेक्स को डिटरमाइन करता है, इसलिए सेक्स क्रोमोजोमल भी बोलते हैं, और एलोजोमल इसी का दूसरा नाम है। अब देखिए एलोजोमल यानी सेक्स क्रोमोजोम जो है, जिसमें वाई लिंक, जिसे आप हॉलैंड्रिक जीन के नाम से जानेंगे, और ये एक्स लिंक जो एक्स लिंक डोमिनेंट और एक्स लिंक रिसेसिव है। अब एक्स वाई लिंक भी है, उसको भी हम समझेंगे, और इसमें ऑटोजोमल डोमिनेंट ऑटोजोमल रिसेसिव है, उसको भी हम समझेंगे। ठीक है। Probability of inheritance of sex chromosome of human from parent to their offspring, मतलब माता पिता से बच्चे जन्म लेते हैं तो क्या संभावना है कि कितना पर, मतलब एक्स क्रोमोजोम वाई क्रोमोजोम, हम कहते हैं फादर में एक्स क्रोमोजोम वाई क्रोमोजोम है, मदर में एक्स एक्स क्रोमोजोम है, तो इस केस में कितना परसेंट चांस है कि वो फादर का एक्स क्रोमोजोम और वाई क्रोमोजोम किसको कोड कर रहा है उसके बारे में। तो हमने देखा फादर है X and Y chromosome, तो फादर एक्स क्रोमोजोम ऑलवेज याद रखना है, हमेशा, ऐसा नहीं कि अभी कभी फिफ्टी परसेंट कोड कर रहा है सन को, फिफ्टी परसेंट डॉटर को, ऐसा नहीं। तो फादर का एक्स क्रोमोजोम हमेशा किसको कोड करेंगे, याद रखिएगा डॉटर को, और फादर का वाई क्रोमोजोम किसको कोड करेगा, सन को। तो इस केस में हमने कहा father having X and Y chromosome, his X chromosome always inherited to daughter and his Y chromosome always inherited to son, but mother X Y chromosome, her X chromosome having only X chromosome, तो हम ऐसा कहेंगे कि फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है, चांस है कि वो डॉटर को कोड करे और फिफ्टी परसेंट चांस है कि उसको सन को कोड करे।
अब देखिए इस केस में आपको, आपके दिमाग में क्वेश्चन आता होगा, sir Klinefelter syndrome, Down syndrome क्या है, तो हम इसके बारे में भी अगला लेक्चर में डिस्कस करेंगे। जिस केस में अभी आपको ये समझना है कि प्रोबेबिलिटी जो है इनहेरिटेंस का सेक्स क्रोमोजोम का from human to offspring, तो फादर का एक्स क्रोमोजोम हमेशा कोड करेगा डॉटर को, और फादर का वाई क्रोमोजोम हमेशा कोड करेंगे सन को। तो फादर से सन में और मदर का एक्स क्रोमोजोम 50% चांस है डॉटर के लिए और 50% है सन के लिए। आप कहेंगे कैसे? तो एग्जाम्पल के तौर पे हमने कहा मेल, हमने कहा फीमेल, तो मेल में हमने कहा एक्स वाई और फीमेल में हमने कहा एक्स एक्स, ठीक है। अब देखिए वही प्रोसेस अपनाएंगे शुरू से जो हमने जेनेटिक्स में पढ़ाते आया है meiosis. तो इसमें कितना गैमेट बनेगा? दो, एक्स और वाई। अब इसमें कितना गैमेट बनेंगे? सिर्फ और सिर्फ एक्स, क्योंकि वो होमोजाइगस है, दोनों एक जैसा है। अब ये एक्स क्रोमोजोम यानी स्पर्म जो है, मेल के पास स्पर्म और फीमेल के पास क्या होता है? एक। तो मेल का स्पर्म जिसके पास एक्स क्रोमोजोम है और फीमेल के एक्स क्रोमोजोम के साथ मिलता है तो एक्स एक्स, और मेल का जो स्पर्म वाई क्रोमोजोम है और फीमेल का जो एक एक्स क्रोमोजोम है तो इसके साथ मिलता है तो एक्स वाई। अब देखिए इसको देख करके हम कहते हैं सन और इसको देख करके हमने कहा डॉटर। अब बताइए ये डॉटर और सन का जो रिश्ता है यहाँ पे कैसे कैसे किया हुआ डिसीजन हुआ सेक्स को? तो हमने कहा मेल का वाई क्रोमोजोम डिटरमाइन करता है कि जो ऑफस्प्रिंग होंगे वो ऑफस्प्रिंग सन होगा या डॉटर। तो इस केस में हमने ये सीखा यहाँ पे कि मेल के पास जो एक्स वाई क्रोमोजोम, फीमेल के पास एक्स एक्स क्रोमोजोम, मेल का जो एक्स वाई क्रोमोजोम है जो फीमेल के एक्स क्रोमोजोम के साथ मिलता है, मतलब वाई क्रोमोजोम मेल का फीमेल के एक्स क्रोमोजोम के साथ मिलता है तो एक्स वाई जो सन को कोड कर रहा है। तो हमने क्या कहा, वाई क्रोमोजोम हमेशा कोड करेगा किसके लिए? सन के लिए। हमें ये बताना था कि सन को कोड कौन करता है। तो आपने देखा कि Y chromosome always code to son, है नहीं, फादर से सन में, ठीक है। तो इस तरीका का ये इनहेरिटेंस है। अब जो हम बात करेंगे सेक्स Chromosomal inheritance के बारे में, जिसको हमने अभी बताया था एलोजोमल इनहेरिटेंस। अब ये क्या है उसको हम अभी समझेंगे, ठीक है। Sex Chromosomal inheritance और allosomal inheritance, that is Y link. अब इसके बारे में बात कर रहे हैं तो वाई लिंक इनहेरिटेंस, जिसको हमने पहले ही बताया था हॉलैंड्रिक इनहेरिटेंस के नाम से जानते हैं, और वो जीन सिर्फ और सिर्फ किस क्रोमोजोम के ऊपर प्रेजेंट होंगे, तो वाई क्रोमोजोम के ऊपर, इसीलिए वाई लिंक जीन के नाम से भी उसको हम जानते हैं। अब देखिए हमने लिखा are always inherited from father to son, हमेशा वाई क्रोमोजोम जो है फादर से सन में ही ट्रांसमिट होंगे।
ये बात ध्यान रखना है। फादर टू सन में जो ट्रांसमिट होगा कौन सा क्रोमोजोम, तो वाई क्रोमोजोम। यानी हम दूसरी भाषा में ये कह सकते हैं male to male inheritance, male to male. अगला पॉइंट है, एग्जाम्पल के तौर पे हमने कहा एस आर वाई जीन, और एस आर वाई जीन को हमने कहा सेक्स डिटरमाइनिंग रीजन। और ये जो एस आर वाई जीन है जो मेल के केस में टी डी एफ फैक्टर को कोड करता है, और टी डी एफ फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके फॉर्मेशन के लिए, तो मेल में टेस्टिस के फॉर्मेशन के लिए। तो हमने कहा S R Y gene is sex determining region, it code for T D F factor and T D F factor is responsible for formation of testis in case of male. तो मेल के केस में टी डी एफ फैक्टर जो है काम करते हैं, जो टेस्टिस को डिटरमाइन करता है उसके फॉर्मेशन में। दूसरा example gene for hypertrichosis. Hypotrichosis का मतलब है एक्सेस हेयर ऑन पिन्ना। पिन्ना के ऊपर, कान के ऊपर एक्सेस हेयर प्रेजेंट हो, उसको हम हाइपरट्राइकोसिस के नाम से जानते हैं। तो आपने कहा कि सेक्स यानी Chromosomal inheritance, जो एलोजोमल इनहेरिटेंस के नाम से जानते हैं, जो कहाँ प्रेजेंट है, तो वाई लिंक जीन, वाई क्रोमोजोम पे, जो मेल टू मेल यानी फादर टू सन में ट्रांसमिट हो रहा है, जिसमें हमने कहा एग्जांपल एस आर वाई जीन जो प्रेजेंट होते हैं मेल में, और वही एस आर वाई जीन जो टेस्टिस को डिटरमाइन करता है। और दूसरी एग्जांपल हमने कहा जीन फॉर हाइपोट्राइकोसिस, जिसमें एक्सेस हेयर्स ऑन पिन्ना। तो इस तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल है। अभी हम ये समझ रहे हैं जिस Sex Chromosomal inheritance जो वाई लिंक इनहेरिटेंस है उसके बारे में। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। If father has gene for hypertrichosis, then what is the chance of son and daughter would be hypertrichosis? ठीक है, मतलब ये कहा कि फादर के पास जीन है हाइपरट्राइकोसिस का, तो क्या चांस बनता है उसके सन और डॉटर में हाइपोट्राइकोसिस होने का। पहला ऑप्शन 75, हाँ इसमें एक और वर्ड लिखना है हाइपोट्राइकोसिस रिस्पेक्टिवली।
ठीक है, रिस्पेक्टिवली। ऑप्शन है सेवेंटी फाइव परसेंट। अब एस का मतलब हमने कहा है सन और डी का मतलब हम कहेंगे daughter. Seventy five percent son and twenty five percent daughter, seven twenty five percent son and twenty seventy five percent daughter. तीसरा ऑप्शन है हंड्रेड परसेंट एस यानी son and zero percent daughter. चौथा है fifty percent son and fifty percent daughter. तो ये कहा जीन जो है हाइपरट्राइकोसिस, तो हमको ये समझना होगा सबसे पहले बात, ये जो हाइपरट्राइकोसिस है वो कैसा जीन है। तो हम ये बात जानते हैं, अभी हमने पढ़ा हाइपोट्राइकोसिस जो है वाई लिंक इनहेरिटेंस है। तो स्वाभाविक है फादर के पास ये बीमारी प्रॉब्लम है, डिसऑर्डर है, तो फादर से यानी मेल टू मेल वो ट्रांसफर होता है फादर टू सन में। तो हम कहेंगे हंड्रेड परसेंट किसके लिए होगा, सन के लिए, और जीरो परसेंट डॉटर के लिए। तो इस ऑप्शन में देखते हैं तो इसके हिसाब से हमारे पास ऑप्शन तीसरा आता है जो हंड्रेड परसेंट सन को और जीरो परसेंट किसको, डॉटर को कोड करता है। किसके लिए, हाइपरट्राइकोसिस के लिए। ऐसा इसलिए कि जो फादर के पास है। अगर ऐसा आता क्वेश्चन दूसरा, इसको छोड़ करके दूसरा क्वेश्चन जो एस आर ओ जीन जो टी डी एफ फैक्टर को कोड करता है, थोड़ा घुमा करके लेंदी इस टाइप का, तो इसमें क्या परसेंटेज होगा सन और डॉटर में, तो आप इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो अगला टॉपिक जो होगा जिसमें हम बात करेंगे एक्स क्रोमोजोम से रिलेटेड डिसऑर्डर के बारे में, और बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, उस क्वेश्चन को भी हम डील करेंगे। ठीक है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट कीजिए अच्छे लगे तो। और अगर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मैसेज दे सकते हैं, वहाँ से हम आपको ज़रूर उस क्वेश्चन का सोल्यूशन देंगे। ठीक है, थैंक यू।